दोस्तों, बात जब अपने पर आती है तब हर कोई सफाई देने लगता है कि मैंने तो कभी ऐसा कहा ही नहीं, मैं तो ऐसा सोचता ही नहीं, हमारी तो ऐसी सोच ही नहीं है। लेकिन रियलिटी में किसकी क्या सोच है किसी को बताने की जरूरत नहीं होती है। हिंदू देवी देवताओं के ऊपर अभद्र टिप्पणियां करना, गंदी गंदी बातें करना, गालियां देना, अपमानित करना, ढकोसला बताना, हिंदू रीति रिवाजों का अंधविश्वास बताना, ये बॉलीवुड की पुरानी पहचान रही है और हमारे देश में हर कोई इसी तरह की बातें करता है। ठीक है, हर कोई का मतलब किसकी बातें कर रहा हूं आप समझ जाइए। तो पिछले दिनों आपने देखा होगा कि ज्ञानवापी के मामले में किस तरह से शिवलिंग का मजाक बनाया गया, किस तरह से भगवान शिव के ऊपर अभद्र टिप्पणियां की गई, जगह जगह पर शिवलिंग से रिलेटेड जो तस्वीरें थी उसे उठाकर हिंदू आस्था का मजाक उड़ाया जा रहा था। और ये एक अजीब सा क्रिएचर है naseeruddin shah. इस भाई साहब का ये कहना है कि आज तक किसी मुस्लिम ने किसी हिंदू देवी देवता के ऊपर कोई अपमानजनक टिप्पणी नहीं की है। नुपुर शर्मा ने जो कहा है ये बहुत ही गलत बात कही है, सिर्फ माफी से काम नहीं चलेगा। इस naseeruddin shah को कौन समझाए कि भाई तू वही इंसान है जिसने ये बयान दिया था कि तुझे इंडिया में डर लगता है, फिर उसके बाद तुझे ये नहीं दिखाई पड़ता कि अकबरुद्दीन ओवैसी जो ये कहता है कि पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दो तो सभी हिंदुओं को काट डालेंगे। फिर उसके बाद उसने एक मंच पर और कहा कि ये क्या-क्या नाम रख लेते हैं ये लोग अपने भगवान का, गणेश, बजरंग बली, भाग्य लक्ष्मी, ऐसे मनहूस नाम लेकर मैं ये सभा का माहौल खराब नहीं करना चाहता हूँ। फिर टीवी मंच पर लाइव डिबेट में बैठकर हिंदू देवी देवताओं के ऊपर मुस्लिम प्रवक्ता किस तरह से गंदी टिप्पणियां करते हैं ये सभी ने देखा है। मैं अपनी वीडियो में हर बार कहता हूं कि एक दूसरे के धर्म का सम्मान करो, लेकिन जब तुम दूसरे के धर्म का सम्मान नहीं करोगे तो तुम्हारे धर्म के ऊपर भी कोई ना कोई कुछ ना कुछ बात कहेगा ही। तो ये जो टीका टिप्पणी का जो दौर चल रहा है ना, ये रुकने वाला नहीं है। naseeruddin shah का कहना है कि नरेंद्र मोदी उन लोगों को फॉलो करते हैं जो इस देश में नफरत फैलाते हैं, लेकिन ये भाई साहब जो हैं naseeruddin shah, ये भी तो उन्हीं लोगों को फॉलो करते हैं जो इस देश में नफरत फैला रहे हैं, जो गंदी बातें करते हैं, हिंदू देवी देवताओं के ऊपर टीका टिप्पणी करते हैं। हमारे बहुत से हिंदू धर्म में भी लोग ऐसे दोगले किस्म के हैं कि जो उन्हें लगता है कि भाई आ, किसी ने कुछ गलत कहा ही नहीं है, शिव का अपमान नहीं किया, देवी देवताओं का अपमान नहीं किया, ऐसे दोगलों से क्या उम्मीद रखोगे। तो अपने पर जब बात आती है तब भाई चोट लगती है, नहीं तो दूसरों के ऊपर जो मन में आए बोलते रहो, सब कुछ सही है। तो ये जो naseeruddin shah बोल रहे हैं ये कहाँ चले जाते हैं जब तांडव जैसी वेब सीरीज में भगवान शिव का मजाक उड़ाया जाता है। फिर ऐसी कई फिल्में हैं, फिल्मों की पूरी लिस्ट अगर आप उठाकर देखने जाएं तो कम पड़ जाएगा वीडियो। हर फिल्म में ऐसे ऐसे डायलॉग मारे जाते हैं जो आप ध्यान से सुनोगे, देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये किस हिसाब से हिंदू देवी देवताओं को बदनाम करने की साजिशें रची जाती है। तो naseeruddin shah को अपनी आंख खोलकर देखने की और समझने की ज़रूरत है, क्योंकि बुढ़ापा इनके सर पर चढ़कर बोल रहा है और ये बुढ़ापे में सठिया गए हैं। जो इनको ये नहीं दिख रहा है, इनके ये सीधे सीधे बोल दे रहे हैं कि कभी भी किसी मुस्लिम धर्म से किसी ने हिंदू देवी देवताओं के ऊपर टीका टिप्पणी नहीं की है, अपमानित नहीं किया है। मुनव्वर फारूकी naseeruddin shah को नहीं दिख रहा है, जिसने माता सीता के ऊपर अभद्र टिप्पणी की थी, बाद में जिसे आज हीरो बना दिया गया है। तो ऐसे बहुत सारे मामले हैं। तो naseeruddin shah को जब बोलना है तो स्वतंत्र होकर खुले दिल से दोनों ही साइड से बोलना चाहिए, एक साइड से नहीं बोलना चाहिए। मैं तो अपनी वीडियो में साफ साफ कहता हूं कि दोनों ही धर्म का सम्मान करो, गलत बात नहीं कहनी चाहिए। लेकिन जब आप एक ही चीज को लेकर एक चीज को सही ठहराओगे, दूसरी चीज को गलत ठहराओगे, तो ऐसा नहीं चलता है।